तो सैनिक एकता जिंदाबाद। तो आवाज को संसद की पटल में रखें ताकि उस आवाज की गूंज सरकार की कानों तक पहुंचे। तीन अप्रैल को आप सब भी जरूर घर से निकलें और अपने अपने जिलों में जो वीरेंद्र सिंह कादियान जी हैं, जो कि दिल्ली के विधानसभा के सदस्य हैं, उन्होंने इस मुद्दे को बड़े जोर शोर से उठाया है। ये जो पूर्व सैनिक Jantar Mantar में बैठे हुए हैं, जो हक की मांग लेकर के बैठे हुए हैं, उनकी आवाज को वहां पर हर जगह से, हर जिले से, देश के हर जिले से अगर मांग पत्र सरकार के पास पहुंचे। नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। OROP में हुए विसंगतियां, अपने साथ हो रहे सौतेले व्यवहार और भेदभावपूर्ण रवैये के मुद्दों को लेकर के पिछले 36 दिन से देश की राजधानी दिल्ली के Jantar Mantar में पूर्व जेसीओ का धरना प्रदर्शन चल रहा है। दोस्तों, पिछले 36 दिन से ही ये धरना प्रदर्शन बिल्कुल संवैधानिक तरीके से, बिल्कुल संविधान के दायरे में रहकर हो रहा है और उस धरना प्रदर्शन में कोई भी जोश की कमी या हौसले की कमी नहीं दिखाई दी है, जो कि एक बहुत बड़ी जीत है हमारे लिए। दोस्तों, ऐसे में अभी देश के संसद में सत्र चल रहा है, तो लोकसभा या राज्यसभा में इस मुद्दे को उठाए जाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अभी तक लोकसभा या राज्यसभा में ये मुद्दा नहीं उठा है, लेकिन दिल्ली के विधानसभा में वीरेंद्र सिंह कादियान जी हैं, जो कि दिल्ली के विधानसभा के सदस्य हैं, उन्होंने इस मुद्दे को बड़े जोर शोर से उठाया है। तो चलिए पहले वीरेंद्र सिंह कादियान जी को सुन लेते हैं, उसके बाद मैं इसके बारे में बात करता हूं।
वीरेंद्र सिंह कादियान जी।
धन्यवाद अध्यक्ष महोदय, आपने मुझे एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर बोलने का मौका दिया। अध्यक्ष महोदय, मैं आपका संज्ञान 2014 में रेवाड़ी के अंदर पूर्व सैनिकों की एक बहुत बड़ी रैली हुई थी। उस रैली के अंदर माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि पूर्व सैनिकों को one rank one pension दी जाएगी, जिससे पूर्व सैनिक उन्होंने पूरी जोर जान लगा के उनको प्रधानमंत्री की कुर्सी पर पहुंचाने के लिए का काम किया। अध्यक्ष महोदय, 2014 के बाद one rank one pension जो काफ़ी लंबे समय से डिमांड पेंडिंग थी, उसको नाम मात्र के लिए लागू कर दिया गया। पूर्व सैनिक जो अपनी पूरी जवानी देश की सरहदों पर देश की रक्षा करते हुए, अपने बीवी बच्चों से, परिवार से, समाज से दूर रहते हुए देश की रक्षा करते हैं, चाहे सर्दी, गर्मी, बारिश, कोई भी मौसम हो, उन सैनिकों उन सैनिकों को उन सैनिकों को नाम मात्र की OROP दे के बहला फुसला दिया गया, लेकिन सैनिक दिल का इतना अच्छा है, वो उसमें भी मान गया।
कादियान जी अब कंक्लूड करिए कन,
उनसे वादा किया गया था अध्यक्ष महोदय कि दूसरा पार्ट, दो मिनट, दो, एक मिनट, एक, एक मिनट की है सर, एक मिनट, दूसरा पार्ट उनको 2019 में दे दिया जाएगा, लेकिन 2019 में उनको नहीं दिया गया और OROP के चक्कर में सारे पूर्व सैनिक सुप्रीम कोर्ट गए।
भाई इसमें भाषण नहीं कन, नहीं कंक्लूड करिए आप प्लीज मैं भाषण नहीं सुनूंगा।
सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को आदेश, आदेश पारित किया कि भी इनको जल्दी से जल्दी सेकंड पार्ट जो आपने वादा किया था OROP को वो दिया जाए और सही रूप में दिया जाए, जो हाईएस्ट स्लैब फिक्स है उनको दिया, उसमें दिया जाए।
अध्यक्ष महोदय, आज लगभग 10 फरवरी से पूर्व सैनिक धरने पर बैठे हुए हैं Jantar Mantar पर, और वो ये कह रहे हैं कि भाई हमारी जो मांग आपने वादा किया था उसको पूरा कर दो, सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पूरे तरीके से पालन कर दो और जो हाईएस्ट स्लैब है उस पर्टिकुलर रैंक का उसके आधार पर हमें OROP दे दो ताकि हम संतुष्ट हो जाएं। आपने हमसे वादा किया था। तो अध्यक्ष महोदय, मेरा ये कहना है कि डेढ़ महीने से भी ज़्यादा पूर्व सैनिक वहाँ बैठे हुए Jantar Mantar पर, उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही, कोई उनकी वो नहीं पूछ रहा है, नहीं ही मीडिया मारा और उनकी आवाज़ को दबाया जा रहा है। मैं इस सदन के माध्यम से आपसे अनुरोध करता हूं अध्यक्ष महोदय कि उनकी आवाज़ को केंद्र सरकार तक पहुंचाएं ताकि केंद्र सरकार इस बात का संज्ञान ले। हो सकता है उनके वहां तक ना पहुंचे वो बात, उसका संज्ञान लेकर उनको और OROP का one rank one pension का पूर्ण रूप से भुगतान करे और उनकी मांगों को माने, क्योंकि पूर्व सैनिक जो किसी जमाने में सैनिक रहे और अपनी जवानी दिए देश की सरहदों की रक्षा करते समय, उनको अनदेखा न करे। आपने मुझे इस महत्वपूर्ण मुद्दे पर बोलने का मौका दिया अध्यक्ष महोदय, मैं हाथ जोड़कर आपसे यही कहूंगा कि एक बार पूर्व सैनिकों की मांग को केंद्र सरकार तक जरूर पहुंचाएं। बहुत बहुत धन्यवाद अध्यक्ष महोदय।
तो दोस्तों, अभी आप सबने वीरेंद्र सिंह कादियान जी को सुना, जिन्होंने दिल्ली विधानसभा में Jantar Mantar में हो रहे प्रदर्शन के बारे में मुद्दा उठाया, जो कि बहुत बड़ी बात है, और उस मुद्दे को केंद्र सरकार तक पहुंचाने के लिए भी बात करी। दोस्तों, वीरेंद्र सिंह कादियान जी एक एडवोकेट भी है, एक पूर्व सैनिक भी हैं, तो उनका इस मुद्दे को दिल्ली विधानसभा में उठाना एक बहुत बड़ी बात है। दोस्तों, आगे मैं बात करता हूं, अभी लोकसभा और राज्यसभा के सत्र चल रहे हैं, यानी कि संसद का सत्र चल रहे हैं। वहां पर भी कई सारे ऐसे पूर्व सैनिक हैं जो एमपीज हैं, जो सांसद हैं। अब उनको भी चाहिए आगे आकर के इस मुद्दे को लोकसभा या राज्यसभा की पटल पे रखे, ताकि सरकार को इस मुद्दे के ऊपर कोई ना कोई विचार विमर्श करने पर मजबूर किया जाए। दोस्तों, जब एक पूर्व सैनिक एमपी या एमएलए बनकर के देश के या राज्य के विधानसभा या लोकसभा में जाता है, तो बाकी पूर्व सैनिकों की ये उनसे अपेक्षाएं होती हैं कि उनकी मुद्दों को वो वहां पर रखे। तो ऐसे में अभी जितने भी पूर्व सैनिक हमारे देश के संसद में हैं, चाहे वो राज्यसभा में हो चाहे लोकसभा में हो, उनको भी चाहिए कि अपना इस फर्ज को वो अदा करें और दिल्ली के Jantar Mantar में जो धरना प्रदर्शन हो रहा है उस धरना प्रदर्शन के मुद्दे को संसद की पटल में रखे। और ऐसे में विपक्ष, जो देश का विपक्ष है, उसको भी आगे आना चाहिए। और ये जो पूर्व सैनिक Jantar Mantar में बैठे हुए हैं, जो हक की मांग लेकर के बैठे हुए हैं, उनकी आवाज को वहां पर रखे जाने की बहुत ज्यादा जरूरत है, जो अति विलंब ना करते हुए किया जाना चाहिए। दोस्तों, आगे मैं बात करता हूं, धरना प्रदर्शन में अभी कोई ऊर्जा की कमी नहीं है, किसी जज्बे की कमी नहीं है, जोश की कमी नहीं है। उनमें से कुछ वीडियो के क्लिप आप सबको सुनाता हूं मैं, सुनिए।
भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत।
माता की जय। सैनिक एकता जिंदाबाद। सैनिक एकता।
अपने हक के लिए आए हैं, अपने लिए आए हैं, किसी के साथ गद्दारी नहीं कर रहे, किसी से भीख नहीं मांग रहे और ना ही मांगेंगे।
भारत माता की, सैनिक एकता, सैनिक एकता। और हमने कैबिनेट को भी, रक्षा मंत्री को भी बताया इस खाई के बारे में, जो हमारी गैप है, खुद मिले थे हम।
तो दोस्तों अभी आप सब ने देखा सुना कि Jantar Mantar के धरना प्रदर्शन में अभी भी वही ऊर्जा है, वही ताकत है और वही जज्बा है जो 20 फरवरी 2023 को धरना प्रदर्शन के शुरू वाले दिन में था। तो ये एक बहुत बड़ी बात है, ये भी कहीं ना कहीं हमारी जीत है। अब दोस्तों मैं बात करूंगा 3 अप्रैल के कॉल के बारे में। Jantar Mantar से एक आवाज निकली है कि 3 अप्रैल को जितने भी पूर्व सैनिक अपने घरों में या अपने जिलों में बैठे हुए हैं वो अपने जिला के जो मुख्यालय हैं वहां पर जाएं, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट हो या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो, जिनका भी वहां पर ऑफिस है वहां पर जाकर के अपना मांग पत्र जो है सौंपें, ताकि हर जगह से, हर जिले से, देश के हर जिले से अगर मांग पत्र सरकार के पास पहुंचे तो उसका एक बहुत बड़ा असर हो सकता है। तो दोस्तों 3 अप्रैल को आप सब भी जरूर घर से निकलें और अपने अपने जिलों में जो कलेक्ट्रेट हैं, जो डीसी ऑफिसेस हैं, वहां जाकर के अपना मांग पत्र, जो भी हमारे साथ भेदभाव या जो भी आपको लगता है कि orop में जो विसंगतियां हैं उन सारी विषयों को डाल करके अपना मांग पत्र बनाएं और उस मांग पत्र को जरूर वहां जाकर के हैंडओवर करें ताकि वो सरकार तक पहुंचे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में Jantar Mantar की आवाज को देश की संसद तक पहुंचाने के लिए मैं देश के विपक्ष और हमारे जो पूर्व सैनिक एमपीज हैं उनको अपील करता हूं कि वो सामने आए और इस आवाज को संसद की पटल में रखें ताकि उस आवाज की गूंज सरकार की कानों तक पहुंचे। और इसके साथ ही साथ 3 अप्रैल 2023 को आप सभी ने अपना मांग पत्र बनाकर अपने अपने जिलों के मुख्यालय में अपने जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट हैं या मजिस्ट्रेट हैं उनको सौंपने की अपील करता हूं। एक बात आप सबको बता दूं दोस्तों, अगर हम जुटे रहेंगे, अगर हम इकट्ठा रहेंगे तो कहीं ना कहीं हमारी आवाज जरूर सुनी जाएगी। तो सैनिक एकता जिंदाबाद। तो इसी के साथ आज के इस वीडियो में इतना ही। आगे और कोई जानकारीदायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।